हाई दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अगर फॉन की पूरी सेटिंग्स घड़बड हो गई है तो कैसे सही करेंगे तो इसके लिए फॉन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आ जाना है तो यहाँ पर आप्शन मिलेगा सिस्टम सेटिंग्स या और नीचे रिसेट फॉन का आप्शन मिलेगा इस आप्शन पर क्लिक करना है अब यहाँ पर आ जाएंगे तो यहाँ पर आप्शन मिलेगा रिसेट आल सेटिंग्स या रिसेट सिस्टम सेटिंग्स इसी आप्शन पर क्लिक करना है क्लिक करने से क्या होगा फॉन की पूरी स सेटिंग्स रीसेट हो जाएगी नेटवर्क सेटिंग्स भी रीसेट हो जाएगी इससे कुछ भी डिलीट नहीं होगा जैसे कि फोटो वीडियो कंटेक्ट नंबर कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा और जो भी प्रॉब्लम रहेगी उसे ही हो जाएगी तो इस आप्सन पर क क्लिक करना है और लाक स्क्रीन का जो पाइटर निया पासवर्ड रहेगा उसे डाल कर reset कर देना है तो अब हम बैक आते हैं इस सेटिंग को आप चाहें तो यहां से भी कर सकते हैं देखिए settings में आएंगे तो उपर search का option मिलेगा इस option पर किलिक करके यहां पर लिखना है reset तो रिसेट आल settings या reset system settings का option आ जाएगा इस पर किलिक करके यहां पर आ जाएंगे अब यहां से आसानी से कर सकते हैं तो इतना कर लेने के बाद अब अपने फोन को एक बार restart करना है कैसे restart करेंगे तो देखिए जो फोन का power button है जिससे mobile lag करते हैं इस button को कुछ second तक दवा कर रखना है तो यहां पर option आएगा restart या reboot का इस option पर किलिक करना है और जैसे फिर से किलिक कर देंगे तो फोन अपने आप ही switch off कर switch on हो जाएगा इससे कुछ भी delete नहीं होगा और जो भी problem रहेगी हो सही हो जाएगी फिर पूरी setting सही से work करेगी तो उमीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी तो उडियो को like और चैनल को subscribe कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी करतीचिए थैंक यू